Hello guys, welcome to my youtube channel. तो आज हम एक और कार review के साथ आ चुके हैं। तो हाँ, आज हम review करेंगे Volkswagen की virtus का, ठीक है। होपफुली मैं इसका नाम जो है सही से प्रोनाउंस कर रहा हूँ। तो ये जो है वैसे तो एक्सपेक्टेड लॉन्च है इसका मई में है, मई 2022, ठीक है। अभी तक लॉन्च नहीं हुई है इंडिया के अंदर। और मुझे भी काफ़ी पसंद है Volkswagen गाड़ी, मैं भी polo का फ़ैन रहा हूँ, ठीक है। और जो एस्टिमेटेड प्राइस रहेगा इसका वो है 9 से 12 लाख के बीच में, बट ये एस्टिमेटेड है, ये ज़्यादा ही होगा। ये मतलब कि जिसमें मॉडल आएंगे उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें जो ऑफरिंग होगी इंजन के जो तीन वेरिएंट्स आएंगे इसमें 1.0 MT, 1.0 AT और 1.5 DSG। मतलब कि जो हज़ार सीसी का है वो मैनुअल ट्रांसमिशन, हज़ार सीसी ऑटोमेटिक और 1.5 DSG, ठीक है। तो ये इसके तीन जो है वो इंजन आने ही आने हैं। पेट्रोल इंजन को उनको देना ही देना है कुछ भी करके। तो अगर हम इसके बात करें कि जो पेट्रोल इंजन है वो पावर कितनी प्रोड्यूस करेगा, 1.0 वाला वो करेगा 114 BHP, 175 Nm torque पे। और जो आपका 1.5 है वो है 148 BHP और 250 Nm torque, जो कि लोग अगर जो एंथुसियास्ट हैं उसको लेना बिल्कुल आ, सही समझें, क्योंकि वो एक यार 150 PS power बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। तो वो मैं समझ रहा हूँ उस चीज़ के regarding. L E D, L E D projector headlamps होंगे और जो L E D D R Ls हैं सारे के सारे इसके अंदर, ठीक है। और डुअल टोन के अलॉय व्हील हैं, वो मैट फिनिश में लगते हैं तो अभी देखने में पिक्चराइजेशन। और 16 इंचज़ के हैं वो। 10 इंच का इंफोटेनमेंट टच स्क्रीन भी इसमें दिया गया है, एप्पल कारप्ले एंड्रॉइड ऑटो, तो अब हर गाड़ियाँ देने लग गई जो Volkswagen ने भी दिया, अच्छी बात है। बिल्ड क्वालिटी की बताने की रिक्वायरमेंट भी नहीं, अगर ncap ना भी करे तब भी 5 स्टार आने ही आने हैं। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आएगा, wireless charging, ventilated front seats और electronic sunroof, automatic climate control, cruise control. Depend करता है कौन से वेरिएंट पे, सारे वेरिएंट में स्टैंडर्ड ये नहीं होता है। जो इसके राइवल रहेंगे वो कौन कौन से रहेंगे, वो आपकी स्कॉडा के स्लाविया वो ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है, और मारुति की सियाज जो कि भी एक मेरी फेवरेट गाड़ी है, वरना मेरी फेवरेट गाड़ी है, होंडा सिटी मेरी फेवरेट गाड़ी है। तो मतलब फेवरेट तो यार ये सारी हैं, ऐसा नहीं है कि मैं, मैं कौन सी चूज़ करूँगा इनमें से। अगर मेरे पास वो अमाउंट हुआ तो भाई मैं सारी ले लूँ, सबके चाहे बेस मॉडल ले लूँ बट ले लूँ, ठीक है। तो ये है कुछ इनका कुछ कुछ छोटी डिटेल। वैसी 5 सीटर गाड़ी है, sedan क्लास में आती है, पेट्रोल मैनुअल ट्रांसमिशन। अगर मैं आपको वेरिएंट्स के नाम बताऊं तो dynamic line, performance line, dynamic line और परफॉर्मेंस लाइन DSG, ठीक है। तो ये है DSG का काफ़ी नाम है यार। देखो DSG जो क्लच होता है वो बहुत पावरफुल होता है और बेहतरीन, मतलब अगर आप एंथुसियास्ट हैं तो आपको ज़्यादा बताना नहीं पड़ेगा कि DSG gear box क्या होता है, ठीक है। बाकी अगर हम इसके कलर्स की बात करें तो सिक्स छः कलर आएंगे इसके अंदर। वाइल्ड चेरी रेड जो मेरा पर्सनल फेवरेट है, और एक इसमें है curcuma yellow, candy white, reflex silver, carbon steel grey और राइजिंग ब्लू मेटालिक। तो जो इसका जो रेड कलर है ना, चेरी रेड, एक तो रेड जो स्लाविया मारा है, इसका चेरी रेड वो थोड़ा डिफरेंट है और बहुत अच्छा लग रहा है। बाकी अपना अपना चॉइस है रेड कलर में, और आपके पास 1.5 DSG हो तो क्या ही कहने, ठीक है। तो बहुत ही अगर उसका मैं इंटीरियर की बात करूँ तो थोड़ा सा जो उसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो थोड़ा ड्राइवर की तरफ झुका हुआ है, ताकि ड्राइवर को ईजिली अगर वो कुछ, कुछ भी चेंजेस करना चाहता है तो उसको उसका ध्यान डायरेक्ट ना हो मतलब रोड से ना हो तो ईजिली वो कर पाएगा, ठीक है। और एट स्पीकर्स के अंदर होंगे obviously push start button paddle shifter भी हैं इस गाड़ी के अंदर। और लेदर लेदर रैप्ड है मल्टी फ़ंक्शन जो हमारा स्टीयरिंग जो स्टीयरिंग होता है क्रूज कंट्रोल भी इस गाड़ी के अंदर आ रहा है। डिपेंड ऑन द फिर से बोलूँगा डिपेंड ऑन द वेरिएंट हर में नहीं है स्टैंडर्ड नहीं है। सेफ्टी फीचर्स की अगर बात करें A B S C B D M C B E S C reverse parking camera reverse parking sensor sorry rear parking sensor hill hold control भी है, ठीक है, और टायर डिफ्लेशन वार्निंग मतलब कि अगर हवा कम हो रही है तो वो आपको बताएगा। ये सब ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत अच्छी से उन्होंने दी है। बाकी सेम इंजन वही है जो स्लाविया के अंदर आता है बट Volkswagen है तो Volkswagen का आप बताने की ज़रूरत नहीं कि Volkswagen क्या चीज़ है, ठीक है। कार एंथुसियास्ट और जो एक डिफरेंट गाड़ी लेना चाहते हैं, बाकी सब चीज़ से वो Volkswagen पे ही जाएंगे। ए, मतलब कोई ऐसा उसमें वो नहीं कि कोई अलग से उनको कोई चॉइस है, वो नहीं लेना ही Volkswagen। और देखो इतने कॉम्पिटेटिव मार्केट में आएगी ये, आते के साथ धूम मचा देगी, जो लोग इतना पैसा खर्च कर रहे हैं तो ऑब्वियसली यार वो क्यों ना स्विच करेंगे इस गाड़ियों पे, ठीक है। क्योंकि एक तो Volkswagen ऊपर से इतने सारे फीचर्स, तो जैसे ही लॉन्च होगी मैं आपको सारे डिटेल इसकी दे दूंगा लॉन्च होते के साथ। ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करूँगा, छोटा वीडियो कंटिन्यू करूँगा। नेक्स्ट कोई वीडियो गाड़ी पे आप चाहते हैं मैं review करूँ, उसका बताऊँ क्या है, क्या मुझे पसंद आई नहीं आई, मेरा पर्सनल फेवरेट कौन सा है, तो वो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। पावर आउटपुट की अगर मैं, मैं मेरे को मन आता है गाड़ी में पावर जो मेरा मुझे पसंद आती है कि यार पावर कैसी है, तो पावर यार 150 पी एस बहुत पावर होती है, ठीक है। तो टू लीटर का इंजन जो स्कॉर्पियो का है वो भी 140 पी एस निकाल रहा है और ये निकाल रहा है 150 पी एस। तो आप समझ सकते हैं इसके अंदर आ, क्या चीज़ ये दे रही है कंपनी बना के आपको। मतलब कि अगर किसी के पास हो ऐसी गाड़ी तो फिर वो बताएगा कि एक्चुअली सड़क पे क्या करना चाहिए उसको उस गाड़ी के साथ। ऑब्वियसली मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा, हाई स्पीड में आप ले जाएं, बट कभी कभी किसी हाईवे पे आप करके देखें आपको फील आएगा। और जो कंपनी क्लेम कर रही है इसका एवरेज वो है आपका 18.4, यानी कि जो 1.5 वाला इंजन है, ठीक है। बाकी I don't know इतना हो भी पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये है कि इतना एवरेज हो सकता है, मतलब कंपनी क्लेम करे तो ऑब्वियसली आपको 14 तक इसका एवरेज मिल जाना चाहिए, ठीक है। बहुत सारे इसमें फीचर्स दिए गए हैं। और अगर टायर साइज़ में आपको बता दिया R sixteen forty wheel base wheel size बता रहा हूँ वैसे तो सिक्सटीन इंचज़ के एल व्हील है, वैसे R sixteen forty sixty four, तो ये हैं। और एल ई डी हेडलैम्प्स वो कह रहे हैं कि स्टैंडर्ड ही हैं सारे में, एट स्पीकर्स में आपको देंगे। और कुछ सेफ्टी फीचर्स जो इन्होंने बहुत अच्छे से दिए हैं वो है जैसे कि मल्टी कोलिजन ब्रेकिंग है ना, और हिल कंट्रोल मैंने आपको उसके बारे में बता दिया। और उसकी जो रूफ़ है ना वो ब्लैक में आ रही है तो यार बहुत बहुत प्यारी लग रही है। रेन सेंसर वाइपर और आपका automatic AC, cooled glove box है ना, तो ये सारी ऐसी चीज़ें जैसे ऑटो हेडलैम्प्स हो गए, ये भी इसके अंदर आ रहा है। ऑटो हेडलैम्प भी बहुत अच्छा फीचर है, ठीक है। और वेंटिलेटेड सीट्स हैं यार, आपको गर्मियों में गर्मी नहीं लगेगी, सर्दियों में सर्दी नहीं लगेगी, उसका गाड़ी पूरा ध्यान देगी आपको, ठीक है। और जो रियर सीट है वो सिक्सटी फोर्टी के हिसाब से आप उनको फोल्ड कर सकते हैं। और हाइट एडजस्टेबल हेड रिस्टेंट्स होते हैं मतलब वो आप कर सकते हैं, जो सीट पर बैठते हैं आप उनको हाइट अपना अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की हम बात करें तो उसमें मोबाइल चार्जिंग वायरलेस है ही है। Four U S B port support करता है मतलब है इसके अंदर, और एक ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट। तो वही बहुत सारे फीचर्स है गाड़ी के अंदर। अगर सत्रह अठारह लाख तक की गाड़ी जाएगी, उससे ज़्यादा तो नहीं जाएगी। तो भाई मैं तो one point five D S G any day choose करूँगा। और एयर बैग सिक्स स्टैंडर्ड रहेंगे सारे मॉडल में, कोई सा भी वेरिएंट आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं आने वाला है। तो एक बहुत अच्छी गाड़ी आ रही है। इसका मेन जो फोकस है इस गाड़ी का, जो मुझे लुक में लग रहा है, इसका ना कलर, ठीक है, जो मुझे पर्सनल फेवरेट का कि चेरी कलर इन्होंने बहुत बेहतरीन बना दिया भाई, और देखते ही मज़ा आ गया कि ऐसा कलर निकाला है इन्होंने कुछ, ठीक है। और प्राइस मैं आपको उसके बारे में बता दिया है। बाकी अगर मैं इसकी लेंथ के बारे में बात करूँ तो फोर फाइव सिक्स वन, और अगर विड्थ की सत्रह सौ बावन और हाइट की पंद्रह सौ सात। व्हील बेस है छब्बीस सौ इक्यावन का। और ये सब कुछ एक फिगर्स हैं जो हैं इसके अंदर, ठीक है। बाकी बूट स्पेस है फाइव ट्वेंटी वन लीटर्स का बूट स्पेस है, जो भी बहुत अच्छा है। पर यार sedan में जो पहले मुझे लगता था कि जैसे बाकी सब गाड़ियाँ हैं तो उसके अंदर जो आपका मतलब जैसे गाड़ी नीचे लग जाती है, जैसे कुछ और होंडा सिटी हो गई या वरना हो गई, तो इसमें वो चीज़ नहीं है। इसकी हाइट भी काफ़ी उन्होंने इंक्रीज़ करके दी है। आ, मतलब कि आपको ग्राउंड क्लियरेंस इसका काफ़ी अच्छा है। एग्जैक्ट फिगर अभी नहीं आया है मेरे पास कि मैं आपको बता पाऊँ, ऐसे मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा। जनरली 165 तक आता है गाड़ियों में, तो इसका ज़्यादा ही होगा। और बहुत धमाकेदार इसकी लॉन्चिंग होने वाली है, ठीक है। और मतलब ओवरऑल लुक, और यार Volkswagen है और पावर, तो Volkswagen को बताने की ज़रूरत नहीं कि Volkswagen क्या कंपनी, क्या इंजन वो प्रोड्यूस करते हैं, मतलब कैसे बनाते हैं वो इंजनों को, ठीक है। तो बेहतरीन लुक है उसका, अंदर से ना ब्लैक इंटीरियर है गाड़ी का वैसे तो, और बाहर से चेरी में चेरी कलर रेड जो चेरी कलर है उसका, और ब्लैक अलॉय, तो मतलब बहुत ही बेहतरीन कोई लुक निकल के आएगा गाड़ी का, ठीक है। तो मुझे पर्सनली बहुत आ, अच्छे लग रहे हैं क्योंकि ग्लॉसी सा लुक है और बहुत बहुत सारा मतलब अच्छी गाड़ियों में से आएगी, काउंट हो जाएगी। और लोग वन, अगर आपको थोड़ा सा इकोनॉमी बेस्ड आप जाना चाहते हैं तो आप वन लीटर लें, वो भी कम इंजन नहीं है, एक सौ चौदह हॉर्स पावर निकाल रहा है। बाकी ये वरना ये सब इतना ही निकालती हैं, तो ये भी आप कर सकते हैं। बाकी इसमें Volkswagen कनेक्टिविटी, जैसे Volkswagen की एप्लीकेशन है, उससे भी आप बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर कर सकते हैं, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। और क्रूज़ कंट्रोल लो आप, जितने भी जो मेन फीचर्स होते हैं जो जनरली गाड़ी में आते हैं वो सारे इसके अंदर हैं ही हैं, ठीक है। तो ये एक एवरेज प्राइस उन्होंने बताया। वैसे जो उसका मैक्सिमम मेरे हिसाब से जाएगा वो अट्ठारह लाख तक ही जाएगा यार, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, कोई नहीं लेगा फिर, कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ का, है ना। तो इससे ज़्यादा प्राइस रेंज नहीं जाना चाहिए कंपनी का। बाकी ओवरऑल गाड़ी मुझे बहुत पसंद आई। हम वेट करते हैं इसका लॉन्च का, जैसी लॉन्च होती है मैं आपको अपडेट करता हूँ। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.